बॉलीवुड की फिल्मों से बेहतर तो इन दिनों साउथ की फिल्में आ रही है। इस पर एक लंबी बहस ऑलरेडी इंडस्ट्री में छिड़ चुकी है। जब से मास्टर, पुष्पा और कई सारी साउथ की फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर बॉलीवुड की फिल्मों से अच्छा बिजनेस किया है, तब से ये कंपैरिजन बहुत ज़्यादा होने लगा है। अब इसी के बीच film इंडस्ट्री के एक तजुर्बेकार, एक सीनियर प्रोड्यूसर ने बॉलीवुड फिल्मों और साउथ की फिल्मों में क्या डिफरेंस है उसकी एग्जैक्ट डिटेल बताई है एक एग्जाम्पल को देखकर। ये प्रोड्यूसर और कोई नहीं बल्कि Boney Kapoor है। हम सब जानते हैं कि Boney Kapoor ने कई सारी फिल्में प्रोड्यूस की है और आज भी वो फिल्मों को प्रोड्यूस कर रहे हैं। Boney Kapoor को फिल्मों की समझ जितनी है उतनी शायद आपको और हमें नहीं होगी। ऐसे में Boney Kapoor ने एग्जैक्ट रीजन बताया कि क्यों साउथ ज़्यादा चलता है और बॉलीवुड कम। उनका कहना है कि बॉलीवुड जो है वो अपनी फिल्मों को मैकडी के रूप में परोसता है, यानी कि वेस्टर्न इफेक्ट है बहुत ज़्यादा। वहीं बात करें साउथ की फिल्मों की तो वो आपको थाली परोसते हैं, यानी कि अपने यहाँ का इंडियन कल्चर, इंडियन चीज़ें ज़्यादा दिखती है। यही एक डिफरेंस है कि साउथ की फिल्मों से लोग ज़्यादा कनेक्ट करते हैं बनिस्पत बॉलीवुड की, क्योंकि बॉलीवुड इस तरह की, की चकाचौंध दिखाता है जिसे देखकर नो डाउट लोग उस चकाचौंध को देखकर अट्रैक्ट तो होते हैं, लेकिन उससे कनेक्शन नहीं बिठा पाते क्योंकि वो बहुत ही परे दिखाता है, आम जनता की रीत से परे दिखाया जाता है। हम सब जानते हैं कि इंडिया में मिडिल क्लास की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, ऐसे में बॉलीवुड की फिल्मों का फोकस मिडिल क्लास पे ही कम होता है, जिस कारण बॉलीवुड की फिल्में अब सफ़र कर रही है। इसके अलावा Boney Kapoor ने बताया कि साउथ की फिल्मों की सैटेलाइट पर भी बहुत डिमांड है और उस पर अच्छी रेट्स में बिक भी जाती है साउथ की फिल्में, इसीलिए मैं अब साउथ की फिल्में ज़्यादा बना रहा हूँ। आपको बता दें कि Boney Kapoor ने हाल ही में वलिमई नाम की film को प्रोड्यूस किया। film को गजब का रिस्पॉन्स मिला। पहले ही दिन film ने बासठ तिरसठ लाख रुपए कलेक्ट कर लिए बॉक्स ऑफिस पर। अजीत जो सुपरस्टार है वो इस film के लीड एक्टर है, वहीं हुमा कुरैशी ने लीड एक्ट्रेस का काम किया है film में।